Hello, welcome to Ken Studies. CAPF AC 2020 का जो लास्ट 30 डेज Series है उसमें आज हम डे 19 देखेंगे अंडर Mission 3 Star। तो आज का जो है पेपर वन में टारगेट आपका है कि यूपीएससी सिविल सर्विसेज 2017 का पेपर वन कंप्लीट करना है। पेपर वन का फुल एक्सेप्ट करंट अफेयर्स, ठीक है, जो करंट अफेयर्स का पार्ट है उसको छोड़ देना है और उसके बाद जो है पेपर टू का क्वांट प्लस एप्टीट्यूड पार्ट वो करना है। देखो जो मैं ये चीजें कर रहा हूँ कि उसमें क्वांट वाला पार्ट और एप्टीट्यूड वाला पार्ट करोगे तो उसमें से आपका जो है कि ये चीजें कवर हो जाएगा, क्वांट वाला और एप्टीट्यूड वाला पार्ट। और उसके साथ साथ जितने मैंने क्वांट्स वगैरह के किए हुए हैं प्रीवियस ईयर के प्रॉपर तरीका से उस चीज को देखोगे, ठीक है। और साइंस का from any source revise current affairs of science, जो भी, या तो आप देखो यदि कोई मैगजीन लेते हो तो मैगजीन वगैरह में साइंस का पार्ट जो है वो उसको, या फिर किसी ने आपने सपोज ये एनुअल बुक लिया हुआ है तो एनुअल करंट अफेयर्स का बुक लिया हुआ है तो उसमें से जो साइंस का पोर्शन होगा, या जो यदि आपने नोट्स बना करके रखे हैं या फिर कहीं का कंपाइलेशन वगैरह जो भी है तो वो आप साइंस का ये रिवाइज करो करंट अफेयर्स का चीजों को, ठीक है। तो ये पेपर वन में टारगेट है। पेपर टू में जो है आज हम एक टॉपिक देखेंगे, changing cropping pattern is the need of the hour. जो हमारा changing cropping pattern, changing cropping pattern का मतलब है यहाँ देखोगे कि जो अभी क्या हो रहा है, एमएसपी देखा जाए तो एमएसपी जो है 23 क्रॉप्स के लिए डिसाइड किया जाता है। जो सीएसीपी है, ठीक है, तो सीएसीपी जो है वो 23 क्रॉप्स के लिए एमएसपी डिसाइड करती है और जो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया है वो उसको अप्रूवल देती है, गवर्नमेंट ऑफ इंडिया उसको अप्रूवल देती है। और जो ये आपका 23 क्रॉप्स का, और एक जो आपका शुगर केन है, शुगर केन जो उसका है वो उसको एफआरपी मिलता है, फेयर एंड रिम्यूनरेटिव प्राइसेस। तो देखो एमएसपी यदि मिलता तो एक्चुअल में जो है वो 23 क्रॉप्स को, लेकिन एक्चुअल में जो प्रोक्योरमेंट होता है तो मेनली आपका जो है राइस, सबसे अधिक राइस का होता है और वीट का होता है, तो राइस और वीट प्रोक्योर होता है। अब एमएसपी यदि देखा जाए, एमएसपी नहीं जहां लागू, मींस हाउएवर ऑल इंडिया में ये एमएसपी लागू है, लेकिन कुछ एरिया में जो है प्रोक्योरमेंट होता है और कुछ एरिया में प्रोक्योरमेंट नहीं होता है या बहुत कम होता है। जैसे पंजाब और हरियाणा या वेस्टर्न यूपी लो, तो यहाँ जो है किसान लॉबी बहुत सारे बड़े किसान हैं, तो उसके कारण जो है वहां प्रोक्योरमेंट होता है। अब प्रोक्योरमेंट हो रहा है तो एमएसपी मिल जाता है, तो किसान क्या करते हैं, राइस और वीट ही सबसे अधिक प्रोड्यूस कर रहे हैं। अब राइस और वीट प्रोड्यूस कर रहे हैं तो उसके बहुत सारे कंसिक्वेंसेस है, बहुत सारे प्रॉब्लम है कि एक तो पंजाब वगैरह में देखोगे कि जो वाटर लेयर है वो बहुत नीचे चला गया है।
उसके बाद आपको इलेक्ट्रिसिटी वगैरह में सब्सिडी मिलता है, या कुछ जगह बहुत लोग हैं कि इलेक्ट्रिसिटी बिल पे नहीं करते हैं, तो वो क्या है, जमीन से जो पानी का अधिक दोहन करते हैं, तो उसके कारण आपका प्रॉब्लम क्रिएट होता है। तो हमें और देखो इंडिया में प्रोटीन बेस्ड जो दाल है, दाल और तिलहन जो ऑयल सीड्स है और जो आपका दाल है वो इंपोर्ट करना पड़ता है। तो इट्स बेटर यदि हो, और एक तरफ आपका सरकार के पास अब एक तरह से कैपेसिटी जो है वो एफसीआई गोदाम में कैपेसिटी नहीं है आपका वो प्रोक्योर करने, तो प्रोक्योर करते हैं उसको फिर चूहे खाते हैं, बहुत सारा लीकेज होता। तो इट्स बेटर है कि कुछ जो एरिया है उसमें हम जो दलहन का ये है, ठीक है, तो वो पल्सेस को हम की खेती करें और जो आपका ऑयल सीड की करें, तो इससे दोनों चीजें हो जाएगी। एमएसपी पे भी जो आपका चावल और जो राइस और आपका यानी कि राइस इनफैक्ट नहीं पैडी कह सकते हो, ठीक है ना, राइस बेसिकली नहीं मेनली पैडी आपका, तो पैडी से फिर राइस प्रोक्योर होकर के प्रोसेस होकर के, तो आप उससे क्या होगा कि एक तो हम अपना जो वैल्यूएबल डॉलर है उस चीज को बचा सकते हैं। उसके बाद जो होगा कि सरकार पे जो अननेसेसरी एक्स्ट्रा जो प्रेशर हो रहा है उसको प्रोक्योर करने का, वो थोड़ा सा कम होगा। ऑलरेडी जो है गवर्नमेंट ऑफ इंडिया जो बहुत ज्यादा एक्सपेंडिचर वो इस फॉर्म में करती है, ठीक है। तो ये अब देखो इसमें बहुत सारी चीजें होंगी, चेंजिंग पैटर्न ऑफ द ये अब देखो ये टॉपिक इमर्ज एक तरह से हुआ है कहीं ना कहीं, ये जो फार्मर प्रोटेस्ट हो रहे हैं तो ये फार्मर प्रोटेस्ट में देखोगे कि ये लोग का एक वो मेजर चेंजेस और चाहते हैं, लेकिन उसमें एक मेजर चेंज ये चाहते हैं कि जो एमएसपी है वो आप उसको रिटर्न में लिख दो कि हम एमएसपी को जो है वो हटाएंगे नहीं, उसको हम कंटिन्यू रखेंगे। तो एक ये ये कारण हुआ है कि अभी जो आ, किसान का प्रोटेस्ट चल रहा है, और देखो आपका कल जो है, कल यानी एट्थ एट्थ को है जो भारत बंद का घोषणा किया गया है। तो भारत बंद यदि ये होता है, वो ये इस कारण से हो रहा है, तो कहीं ना कहीं और जो ये पंजाब और ये हरियाणा और दिल्ली के बॉर्डर पे वो और किसान बहुत जगह डटे हुए हैं एंट्री करने के लिए कि दिल्ली में जंतर मंतर पे हम ये धरना दे। तो ये चीजें तो अब कहीं ना कहीं इससे कारण से ये हुआ है कि चेंजिंग क्रॉपिंग पैटर्न, तो क्रॉपिंग पैटर्न के बहुत सारे चीजें होंगी। आप इस जैसे मैंने एक एग्जांपल के तौर पे दिया कि यदि दाल और तिलहन की ये करते हैं, या फिर जैसे देखो वेजिटेबल, वेजिटेबल में जो हमारा होता है सबसे अधिक जो है वो आपका इन्फ्लेशन बहुत बार ये होता है। जैसे अभी देखो जस्ट पटेटो, पटेटो जो है आलू जो है वो आलू अभी काफी कॉस्टली चल रहा है। लास्ट टाइम देखोगे कि इस ईयर में पिछले साल जाओ दिसंबर में या फिर जनवरी में तो प्याज काफी महंगा हो गया था। तो इसका कारण क्या है कि चावल और गेहूं जो यानी कि पैडी और वीट पैडी और वीट के लिए बहुत एरिया है, लेकिन जो वेजिटेबल्स वगैरह है उसके लिए हम बहुत ज़्यादा एरिया डेडिकेटेड नहीं किए हुए हैं। तो हमें इस चीज़ों में करना चाहिए। अब उससे क्या हुआ, इन्वायरमेंटल कंसर्न को भी ये किया जाएगा, जो वाटर लेयर वगैरह जा रहा है उस चीज़ का भी, जो स्टोरेज फैसिलिटी ये सरकार को एक्स्ट्रा प्रोक्योर करना पड़ता है, तो ये सारी चीजें इसके फायदे होंगे। तो ये changing cropping pattern is the need of the hour, ये फर्स्ट टॉपिक। दूसरा जो है आत्मनिर्भर भारत अभियान। तो आत्मनिर्भर भारत अभियान जो देखोगे कि ये जब लास्ट इनफैक्ट देखोगे कि मई में जब गवर्नमेंट ने पैकेज ये लाया था तो उसमें आया था आत्मनिर्भर भारत ये अभियान यानी सेल्फ रिलायंट इंडिया। तो सेल्फ रिलायंट इंडिया के फाइव पिलर जो है, पहला इकोनॉमी, इकोनॉमी ठीक है, वो फिर उसके बाद इंफ्रास्ट्रक्चर, इंफ्रास्ट्रक्चर, उसके बाद आपका जो है सिस्टम, ठीक है, टेक्नोलॉजी ड्रिवन यानी सिस्टम, ने, नेक्स्ट पेज में हम देख लेते हैं, ठीक है, फिर डेमोग्राफी और डिमांड। तो ये इस ये हम बेटर देख लेते हैं कि जो ये फाइव पिलर्स हैं आत्मनिर्भर भारत, ये the road ahead, five pillars of self reliant India, economy, quantum jumps, not incremental change. Quantum jump का मतलब होता है ना कि जस्ट इमेजिन करो कि जो फर्स्ट क्वार्टर जो ट्वेंटी जो अभी फाइनेंशियल ईयर चल रहा है, तो ट्वेंटी ट्वेंटी वन का जो फर्स्ट क्वार्टर है उसमें जो growth rate minus twenty three point nine रहा। तो अब कहीं ना कहीं क्वांटम जंप करोगे तभी तो पॉजिटिव में आ पाओगे। अब बोलो एक बार माइनस में चला गया तो हम धीरे धीरे करेंगे, पहले 23 हुआ उससे हम 20 करें, फिर 15 करें, माइनस में ही चलते चले, नहीं, हमें क्वांटम जंप लगाना है, not incremental change. Incremental change का मतलब होता है ना धीरे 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 करके, लेकिन क्वांटम का मतलब होता है कि एक तरह से जंप प्रॉपर करना। तो ये क्वांटम चेंज चाहिए, क्वांटम जंप चाहिए। फिर है infrastructure, one that represents modern India. आज के डेट में देखो इंफ्रास्ट्रक्चर का हर जगह जो देखोगे कि रोड वगैरह का काफी डेवलपमेंट हो रहा है। जैसे बिहार जैसे पिछड़े हुए राज्य में भी आज के डेट में रोड इंफ्रास्ट्रक्चर का काफी विकास किया जा रहा है। तो इंफ्रास्ट्रक्चर जो है आपका, और वो इंफ्रास्ट्रक्चर सिर्फ फिजिकल इंफ्रास्ट्रक्चर की ही जरूरत नहीं है, फिजिकल इंफ्रास्ट्रक्चर के साथ साथ सोशल इंफ्रास्ट्रक्चर जैसे हेल्थ केयर, एजुकेशन और जो सोशल सर्विसेज हैं उसका इंफ्रास्ट्रक्चर। फिर देखो आपका सिस्टम, सिस्टम जो होना चाहिए टेक्नोलॉजी ड्रिवन होना चाहिए, ठीक है। फिर आपका डेमोग्राफी, डेमोग्राफी हमारे डेमोग्राफिक डिविडेंड हमारे पास है, तो जो vibrant demography of the largest democracy, हम इंडिया लार्जेस्ट डेमोक्रेसी है और हमारे पास डेमोग्राफिक डिविडेंड काफी है। डेमोग्राफिक डिविडेंड का मतलब होता है कि जो वर्किंग एज पॉपुलेशन है हमारे यहाँ बहुत विशाल है। नेक्स्ट आपका डिमांड, तो full utilization of power of demand and supply. Atmanirbhar Bharat Abhiyan का ये देखो पैकेज ऑफ 20 लाख करोड़, यानी कि about ten percent of GDP, ठीक है। उसमें focus on land, labour, liquidity and law to cater of labourers, middle class, cottage industry, MSMEs and industries among others, ठीक है। फिर ये देखो द हिंदू में आप देखोगे कि जिस दिन मई में ये जब आया था पैकेज, तो उस समय द हिंदू में ये आपका ये आया था, ठीक है ना, ये वाला जो बना हुआ था, बहुत जगह ये चीजें आया था, ठीक है। तो इंक्लूडिंग ये जो है आरबीआई ने ये किया उसमें। अब बोल्ड रिफॉर्म देखो जरूरत इसका है। अब ये देखो supply chain reforms for agriculture, agriculture में कहीं ना कहीं ये rational tax system, simple and clear law, capable human resource और स्ट्रॉन्ग फाइनेंशियल सिस्टम। ये देखो जो सप्लाई चेन होता है कहीं ना कहीं ये जो है इंडिया में अभी सप्लाई चेन का एक बहुत बड़ा इशू है। सप्लाई चेन जितना अच्छा रहेगा उतना चीजें सही से मैनेज किया जा सकता है। जस्ट इमेजिन करो कि किसी भी टाइम में हमारे यहाँ देखोगे कि इंडिया में क्या है कि किसी समय वही अनियन एक सौ बीस रुपए किलो है तो किसी समय रोड पे सड़ रहा है। टोमेटो, टोमेटो किसी टाइम एटी रुपीज के जी है पर केजी, और किसी टाइम जो है कि किसान कोई खरीद नहीं रहा है तो किसान उसको सड़क पे फेंक रहा है। तो कहीं ना कहीं प्रॉब्लम क्या है कि हमारे यहाँ सप्लाई चेन का प्रॉब्लम है। ऐसा नहीं है कि पूरे एरिया में हमारे पास टोमेटो को रोड पर फेंकना पड़ रहा है, नहीं, प्रॉब्लम है कि प्रॉपर सप्लाई चेन नहीं है, प्रॉपर कोल्ड स्टोरेज नहीं है, प्रॉपर डिस्ट्रीब्यूशन नहीं है। तो ये आत्मनिर्भर भारत जो है ये इन चीजों को पर ये करना। अब देखो आत्मनिर्भर भारत का ये मतलब नहीं है कि हम आइसोलेटेड हो जाएं दुनिया से, हम किसी पर आ, से कोई मतलब नहीं रखें, हर चीज हम खुद करें, नहीं। इंडिया कोई भी कंट्री आज के डेट में उस ढंग से आइसोलेट होकर के वर्क नहीं कर सकते हो, कहीं ना कहीं कोऑर्डिनेशन आपको चाहिए। जस्ट इमेजिन करो कि कोई भी चीज मान के चलो पेट्रोलियम आपके पास नहीं है तो आपको पेट्रोलियम चाहिए। कोई भी कंट्री है मान के चलो उसके पास सपोज लैंड नहीं अवेलेबल प्रॉपर तरीका से है जिसमें एग्रीकल्चर किया जा सके। आज के डेट में no doubt modern agriculture technique अपनाने के साथ जो है इसराइल जैसे जगहों में भी प्रॉपर तरीका से एग्रीकल्चर हो रहा है, फ्रूट से लेकर के वेजिटेबल और अदर ईटेबल आइटम्स। लेकिन कुछ एरिया में अभी भी प्रॉब्लम है, तो एक दूसरे का जो होता है ट्रेड वगैरह ये कर सकते हो। लेकिन कहीं ना कहीं जो बहुत सारी चीजें हैं हम उसमें जो है कि हर चीज के लिए हम दूसरे पे डिपेंडेंट नहीं रहे, बहुत सारी चीजें जो हम कुछ कर सकते हैं उस चीज को करने का ये कोशिश होना चाहिए। तो आत्मनिर्भर भारत जो है तो कहीं ना कहीं ये चीजें है। आत्मनिर्भर भारत का मतलब ये नहीं है कि हम आ, किसी पे आ, से अलग एकदम हो जाए, अलग थलग नहीं हो जाना है, हमें अपने इन सेक्टर से वर्क करना है। तो आज का आपका आ, दो टॉपिक हो गया, ठीक है, एक आत्मनिर्भर भारत अभियान, सेल्फ रिलायंट इंडिया और changing cropping pattern is the need of the hour, ठीक है। तो अब इन दोनों टॉपिक को आप ये करना है, और कुछ भी क्वेश्चंस क्यूरी है तो आप कमेंट बॉक्स में डालो या हमें व्हाट्सएप नंबर पे संपर्क करो या फिर टेलीग्राम नंबर पे या केन Studies पे जाकर के टेस्ट जिन्हें देना है तो केन Studies पे टेस्ट देना। Okay, thank you.